चलो अब आगे देखब औषधीय पौधा बाबची कर बारे में। माटी और जलवायु इकर लगिन कैसन रहे चाहिए। सब नियर कर भूमि में मुदा पानी कर जमाव नहीं होए चाहिए, ई ध्यान दे के इके लगाए देव। सब नियर कर जलवायु में ये बढ़िया फसल दे। ई खरीफ फसल आहे जे रबी में पाकेल। इकर उन्नत प्रभेद है आई सी एक एक दो तीन आठ, आई सी एक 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 दो पाँच एक, आई सी एक एक दो पाँच छः प्रताप। बिहिन दर आठ से दस किलोग्राम प्रति हेक्टर। बिहिन लगाए कर बेरा पंद्रह जून से पंद्रह जुलाई तक यदि रही तो बहुत बढ़िया। लगाए कर दूरी दर कर मध्य कर दूरी 80 सेंटीमीटर कर अंतर रहे चाहिए। पटाए बरसात सिराल पाछे 20 से 30 दिनक भीतरे इके पटाए देख चाहिए। अब फसल के तोड़ेक है और कोड़ेक है। फसल जखन 200 से 210 दिन में पाइक जाए तो इके तोड़ देख चाहिए और जखन सब फर मन पाइक जाए तखन कटनी करे चाहिए। फसल काट के थ्रेसिंग करके बीजा के अलग अलग कर देव। अब इकर उपयोगी भाग, इकर उपयोगी भाग में है जैर, पतई, फर कर ताजा बीज, छाल और तेल। इकर उपयोग दांत से जितना जुड़ल बीमारी मन है उकर में, डायरिया में, किस्म किस्म कर जे चरम रोग हो जाए उकर में, कुष्ठ रोग में, उल्टी आयक में, अस्थमा, पेशाब आयक में मुश्किल होए, सेखनी, ब्रोंकाइटिस, पाइल्स, एनीमिया, चेचक कर रूप में, पेट में यदि कीड़ा हो जाए तो उकर लगिन, हृदय कर रोग में, अल्सर में, लहू में यदि कोई बीमारी हो जाए, चरका दाग कर उपचार में और रिंग वर्म कर समस्या में इकर उपयोग है। तो देखो भाई, कोई औषधीय पौधा बेकार नहीं होए, तो सेले इखो लगाओ और इकर उपयोग करूँ।